दोस्तों, आपने pm vishwakarma yojana का नाम तो सुना ही होगा। इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना के अंतर्गत लोन के लिए किस तरह से अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आप लोगों को दो तरह से लोन मिलेगा। पहली बार अगर आप लोग pm vishwakarma yojana के अंतर्गत लोन के लिए अप्लाई करेंगे तो आपको एक लाख रुपए का लोन दिया जाएगा और अगर आप लोग इस एक लाख रुपए को टाइम पर ही चुकता कर देते हैं तो आप लोगों को सेकेंड बार में यहाँ पर दो लाख रुपए तक का लोन भी दिया जाएगा। यानी कि टोटल मिलाकर के आप लोगों को तीन लाख रुपए इस योजना के अंतर्गत मिलने वाला है। बात कर लेते हैं इसके ब्याज पर, तो आप लोगों को मात्र पांच परसेंट का इंटरेस्ट रेट देना होगा, वो भी पूरे साल में। और दोस्तों, इसमें अच्छी बात यह है आप लोग सिर्फ अपने Aadhar card के माध्यम से ही लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं और आपको किसी भी गारंटी की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। बिना गारंटी के आप लोग अपने Aadhar card se online ही लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसी के साथ आप लोगों को और भी काफ़ी सारी फैसिलिटीज़ मिल जाती हैं, जैसे कि अगर आप लोग ट्रेनिंग वगैरह कंप्लीट करते हैं तो आपको पर डे के हिसाब से पाँच सौ रुपये दिए जाते हैं और साथ ही टूल किट खरीदने के लिए भी आप लोगों को पंद्रह हज़ार रुपये दिए जाते हैं। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए आप लोग इस वीडियो में एंड तक बने रहें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आने वाली और भी वीडियोस की भी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या फिर लैपटॉप के किसी भी ब्राउज़र को ओपन करना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है पीएम विश्वकर्मा। इतना टाइप करने के बाद में सर्च करेंगे, जो पहले नंबर पर आपको वेबसाइट दिखाई देगी, आपको यहीं पर एक बार क्लिक कर देना है। और जैसे ही क्लिक करेंगे इसके बाद आप लोग प्रधानमंत्री विश्वकर्मा की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर लोन के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ, जिसके लिए आपको स्कीम बेनिफिट्स वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप लोगों को चौथे नंबर पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, क्रेडिट सपोर्ट, और जिसमें कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो पहली बार में एक लाख रुपए का लोन 18 महीने के लिए दिया जाएगा और साथ ही यहाँ पर दूसरी बार में आप लोगों को दो लाख रुपए का जो लोन है वो दिया जाएगा 30 महीनों के लिए। इसमें आप लोगों को कितना क्या इंटरेस्ट देना होगा वो भी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि इस लोन को कौन-कौन लोग ले सकते हैं। तो इसके लिए आपको अबाउट स्कीम वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एलिजिबल ट्रेड्स वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और इसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि कौन-कौन ऐसे लोग हैं जो इस लोन के अंतर्गत ऑनलाइन ही अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ से आपको कट कर देना है और इस लोन को ऑनलाइन ही अप्लाई करने के लिए तो यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा लॉगिन। लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सीएससी लॉगिन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है, जिसमें कि आपको सीएससी रजिस्टर आर्टिसंस वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद में आपके सामने सीएससी आईडी और पासवर्ड डालने का ऑप्शन आएगा। वहां पर आपको आईडी पासवर्ड डाल करके लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे अब आपके सामने कुछ इस तरह से रजिस्ट्रेशन पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि क्या आपकी फैमिली में कोई भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, अगर है तो यस करेंगे, नहीं तो नो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। सेकेंड नंबर पर आपसे पूछा जा रहा है कि क्या इससे पहले आपने कहीं से भी लोन लिया है, जैसे कि PMEGP लोन है या फिर पीएम स्वनिधि लोन या फिर मुद्रा लोन, अगर लिया तो यस करेंगे, नहीं तो आपको नो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है और कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे अब आपको यहाँ पर अपने मोबाइल नंबर को एंटर करना है उस मोबाइल नंबर को एंटर करना है जो मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड में लिंक हो। इसके बाद आपको यहाँ पर 12 डिजिट का अपना आधार कार्ड नंबर फिल करना है। इस कैप्चा कोड को सेम टू सेम यहाँ पर फिल कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको कंसेंट देना है और कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है।
और इसके बाद यहाँ पर आप लोगों को अपने आधार कार्ड नंबर को एंटर करना है, वेरीफाई बायोमेट्रिक वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। और जैसे ही क्लिक करेंगे आपके लैपटॉप में या फिर आपके मोबाइल फ़ोन में जो भी डिवाइस कनेक्ट है उस डिवाइस में लाइट जलने लगेगी। आप लोगों को एक फिंगरप्रिंट डिवाइस की आवश्यकता पड़ने वाली है। लाइट जलने के बाद में आप लोगों को अपने थंब को उस डिवाइस पर रखना है और जैसे ही डिवाइस पर रखेंगे तो आपके थंब का जो फिंगरप्रिंट है वह कैप्चर कर लिया जाएगा और सक्सेस लिख के आ जाएगा। और इसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। इस पेज में अब आप लोगों को अपनी पर्सनल डिटेल को फिल करना है, जिसमें कि कुछ डिटेल आपकी पहले से ही फिल रहेगी, जैसे कि आपका यहाँ पर नाम, फादर का नाम और डेट ऑफ बर्थ। यहाँ पर आप लोगों को अपने मैरिटल स्टेटस को सिलेक्ट कर लेना है और इसके बाद यहाँ पर आपका जो जेंडर है वह पहले से फिल रहेगा। कैटेगरी को आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। आप जनरल में आते हैं, S C, S T, O B C. इसी के साथ अगर कोई भी व्यक्ति दिव्यांग है तो उसको यहाँ से सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आप लोगों को दिव्यांग टाइप को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर अगर आपका जो बिजनेस है वह सेम स्टेट में ही है तो यहाँ पर आपको यस करना है और इसके बाद अगर आपका बिजनेस सेम डिस्ट्रिक्ट में है तो यहाँ पर आपको यस कर देना है। अगर कोई कैंडिडेट माइनॉरिटी कैटेगरी से आता है तो यहाँ पर उसको यस करना है और यहाँ से उसको अपनी कैटेगरी को सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमने सभी कुछ इन्फॉर्मेशन को फिल कर दिया है। इसके बाद हमें कुछ नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर आप लोगों को अपनी कॉन्टेक्ट डिटेल को फिल करना पड़ेगा, जिसमें कि आपका यहाँ पर मोबाइल नंबर और आधार नंबर पहले से ही फिल रहता है। अगर आपका पैन कार्ड बना हुआ है तो यहाँ पर आप अपने पैन कार्ड नंबर को दे सकते हैं। पैन कार्ड अगर नहीं है फिर भी कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली, तो आपको इसे खाली ही छोड़ देना है। और अब आप लोगों को यहाँ पर अपनी फैमिली की डिटेल को फिल करना होगा। अगर आपका राशन कार्ड बना हुआ होगा तो ऑटोमेटिक ही यहाँ पर आपके आधार कार्ड से राशन कार्ड फैच कर लिया जाएगा। यहाँ पर आपका राशन कार्ड नंबर आ जाएगा। आपकी फैमिली में जितने भी मेंबर्स हैं सभी सदस्यों की डिटेल यहाँ पर आप देख सकते हैं। अगर आपका राशन कार्ड बना हुआ नहीं है तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि ये ऑप्शनल है। इसके बाद अगर आप लोग राशन कार्ड में और भी मेंबर को ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप लोगों को ऐड का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। अगर कोई मेंबर डिलीट करना चाहते हैं तो डिलीट का भी ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाता है। और इसके बाद यहाँ पर आपको कुछ नीचे की साइड में आ जाना है और यहाँ पर आपको अपने आधार एड्रेस को फिल करना है, जिसमें कि आपके आधार कार्ड से आपका जो एड्रेस है वह फैच कर लिया जाएगा। इसी के साथ में यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है आपका करेंट एड्रेस। अगर आपका करेंट एड्रेस आधार कार्ड वाला ही है तो आपको यहाँ पर सेम एज आधार एड्रेस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। अगर आपका एड्रेस अलग है तो आपको अदर्स वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है।
तो जैसा कि हमारा जो एड्रेस है वह सेम है तो हमने यहाँ पर सेम सिलेक्ट कर लिया। अब आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है do you come under gram panchayat. अगर आप ग्राम पंचायत के अंतर्गत आते हैं तो आपको यहाँ पर यस या नो में कोई भी एक ऑप्शन सेलेक्ट करना है। तो हम यहाँ पर भी यस को सिलेक्ट कर लेंगे। और इसके बाद अब आपको यहाँ पर अपनी ब्लॉक का नाम इस लिस्ट में से सिलेक्ट कर लेना है और इसके बाद आपकी जो ग्राम पंचायत है उस ग्राम पंचायत का नाम आप लोगों को यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। ये सभी कुछ इन्फॉर्मेशन को फिल करने के बाद में अब यहाँ पर आपसे आपके प्रोफेशन और ट्रेड डिटेल्स के बारे में पूछा जाता है, जिसमें कि सबसे पहले आपको यहाँ पर अपने प्रोफेशन और ट्रेड का नाम इस लिस्ट में से सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आप देख सकते हो पूरी लिस्ट आ चुकी है, आपका जो भी प्रोफेशन है आप लोगों को उसी को यहाँ पर सिलेक्ट करना है। और इसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सब कैटेगरी का। तो अगर आपके प्रोफेशन की कोई भी सब कैटेगरी है तो यहाँ से सिलेक्ट करना है, अगर उसकी सब कैटेगरी नहीं है तो आपको सिलेक्ट नहीं करना है। यहाँ पर आप लोगों को एक बॉक्स दिखाई दे रहा, आप लोगों को यहाँ पर टिक लगा देना है। इसके बाद नीचे की साइड में आप लोगों को तीन ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। बिजनेस एड्रेस, तो यहाँ पर आपका जो बिजनेस एड्रेस है वह आपके आधार कार्ड वाला एड्रेस है तो इसे सिलेक्ट करेंगे। इसी के साथ में यहाँ पर अगर आप लोगों का करेंट एड्रेस है तो आप इसे सिलेक्ट करेंगे, अगर और कोई एड्रेस पर आपका बिजनेस है तो आपको अदर्स वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। और सभी कुछ इन्फॉर्मेशन को फिल करने के बाद में आपको सेव वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आप लोग देख सकते हो लिख के आ चुका है डिटेल्स सेव्ड सक्सेसफुली। और अब आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा, जिसमें कि आपको यहाँ पर सेविंग बैंक अकाउंट की डिटेल को फिल करना पड़ेगा। यानी कि जिस भी बैंक अकाउंट में आप लोग लोन का पैसा लेना चाहते हैं उस बैंक अकाउंट की इंफॉर्मेशन को फिल कर देना है। सबसे पहले आपको यहाँ पर अपनी बैंक का नाम सिलेक्ट कर लेना है। जैसे ही क्लिक करेंगे बैंक की पूरी लिस्ट आपके सामने यहाँ पर आ जाएगी। इसके बाद यहाँ पर आप लोगों को अपने आईएफएससी कोड को एंटर कर देना है। यहाँ पर आप लोगों को अपनी ब्रांच का नाम सिलेक्ट कर लेना है। आपका जो अकाउंट नंबर है उसे यहाँ पर आप लोगों को अच्छी तरह से फिल करना है और दोबारा से आपको यहाँ पर अपने अकाउंट नंबर को फिल कर देना है। ये जो बैंकिंग डिटेल है ये आप लोगों को बहुत ही अच्छी तरह से फिल करनी है, ये आप लोगों से गलत नहीं होनी चाहिए। इसके बाद दोस्तों अब यहाँ पर आता है मेन पॉइंट, यानी कि क्रेडिट सपोर्ट। क्रेडिट सपोर्ट से ही आप लोगों को यहाँ पर लोन प्रोवाइड किया जाता है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो do you want credit support, तो हम यहाँ पर लोन के लिए अप्लाई कर रहे हैं, जिसके लिए आप लोगों को यहाँ पर यस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, तभी आप लोगों को ये जो लोन है वह मिल पाएगा। और यहीं पर आप लोगों को देखने को मिल जाएगा कि एक लाख रुपए का जो लोन है वह आप लोगों को पाँच परसेंट इंटरेस्ट रेट पर अठारह महीनों के लिए दिया जा रहा। तो यहाँ पर आप लोगों को यस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। और जैसे ही आप यस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोगों से लोन अमाउंट के बारे में पूछा जा रहा है कि आप कितना लोन लेना चाहते हैं। यहाँ पर आप लोग पचास हजार रुपए से लेकर के एक लाख रुपए के बीच में जितना भी अमाउंट लेना चाहते हैं ले सकते हैं। तो हमें यहाँ पर एक लाख रुपए लोन की आवश्यकता है, हमने एक लाख रुपए टाइप कर दिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि ये जो लोन है वह आप लोग आपने जो अभी बैंक अकाउंट सिलेक्ट किया है उसी बैंक अकाउंट में लेना चाहते हैं या फिर किसी दूसरे अकाउंट में लेना चाहते हैं। तो हमने यहाँ पर सेम एज सेविंग, यानी कि अभी हमने जो बैंक अकाउंट की डिटेल को दिया था उसी बैंक अकाउंट में हम इस वाले लोन को लेना चाहते हैं। आप चाहें तो यहाँ पर कोई दूसरे अकाउंट में भी इस लोन अमाउंट को ले सकते हैं।
और अब आप लोगों को यहाँ पर लोन पर्पस को सिलेक्ट करना पड़ेगा कि ये जो लोन है वह आप लोग कौन से पर्पस के लिए लेना चाहते हैं। तो जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो परचेस ऑफ इक्विपमेंट, यानी कि आप लोग अपने बिजनेस में जो इस्तेमाल होने वाले इक्विपमेंट हैं उन्हें परचेस करने के लिए लेना चाहते हैं, या फिर आप लोग वर्किंग कैपिटल के लिए लेना चाहते हैं, बिजनेस एक्सपेंशन के लिए लेना चाहते हैं। जो भी आप लोगों का पर्पज़ है आपको इसमें से सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है एग्जिस्टिंग लोन आउटसाइडिंग, अगर आप लोगों पर अभी कोई भी लोन चल रहा है तो उसकी डिटेल को आप लोगों को यहाँ पर देना है। तो यहाँ पर आप चाहें तो दे भी सकते हैं और आप चाहें तो नहीं भी दे सकते। सबसे पहले आपको यहाँ पर उस बैंक या फिर इंस्टीट्यूशन का नाम सिलेक्ट करना है जिस भी बैंक से आप लोगों का लोन चल रहा है। पूरी लिस्ट यहाँ पर आप लोगों के सामने आ जाएगी। इसके बाद यहाँ पर आप लोगों को आउटसाइडिंग लोन अमाउंट फिल करना है, कितना लोन आपने लिया था। यहाँ पर आप मंथली ईएमआई कितनी पे करते हैं वो आपको सिलेक्ट करना है और टोटल आपकी मंथली फैमिली इनकम कितनी है वो आप लोगों को इस वाले बॉक्स में फिल कर देना है। और अगर कोई भी लोन आप लोगों पर नहीं चल रहा तो आप लोगों को इस वाली इंफॉर्मेशन को फिल नहीं करना है। और इसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा डिजिटल इंसेंटिव डिटेल्स। तो इसका मतलब यह है अगर आप लोग कोई भी डिजिटली पेमेंट वगैरह करते हैं तो इस पर भी आप लोगों को गवर्नमेंट की तरफ से सपोर्ट मिलने वाली है। तो यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा आर you digitally active, अगर आप डिजिटली एक्टिव हैं तो यहाँ पर आप लोगों को येस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। और सिलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर आप लोग जिस भी यूपीआई आईडी के माध्यम से ट्रांजैक्शन वगैरह करते हैं उस यूपीआई आईडी को यहाँ पर एंटर करना है और साथ ही इससे जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस मोबाइल नंबर को भी आप लोगों को यहाँ पर फिल करना है। जैसे यूपीआई आईडी आप एंटर करेंगे मोबाइल नंबर एंटर करने का भी ऑप्शन आ जाएगा। और इसके बाद यहाँ पर आप लोगों को सेव वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हो आपकी जो डिटेल है वही यहाँ पर सक्सेसफुली सेव हो चुकी है। और अब आप लोगों के सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा स्किल ट्रेनिंग का। यहाँ पर आपको मैं पहले ही बता चुका हूँ, यहाँ पर आप लोगों को पाँच दिन या फिर पंद्रह दिन की ट्रेनिंग दी जाती है। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप पाँच दिन की ट्रेनिंग कंप्लीट करेंगे या फिर पंद्रह दिन की ट्रेनिंग कंप्लीट करेंगे। और ट्रेनिंग के साथ ही यहाँ पर आप लोगों को पाँच सौ रुपये भी डेली के हिसाब से दिए जाते हैं। इसके बाद यहाँ पर बात आती है टूल किट की। इसके बारे में भी मैं आपको बता चुका हूँ। आपने जो भी प्रोफेशन सिलेक्ट किया है उसी प्रोफेशन के अकॉर्डिंग आप लोगों को यहाँ पर पंद्रह हजार रुपये टूल किट खरीदने के लिए दिए जाते हैं। तो यहाँ पर आप लोगों को बताया गया है। इसके बाद यहाँ पर कुछ नीचे की साइड में आ जा, यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा मार्केटिंग सपोर्ट। अगर आप लोग मार्केटिंग सपोर्ट को लेना चाहते हैं तो यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं, इनमें आप टिक लगा सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोगों को जितनी भी मार्केटिंग सपोर्ट की आवश्यकता है उन्हीं वाले ऑप्शन पर आपको टिक लगाना है और इसके बाद आपको सेव वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में आपकी जो इन्फॉर्मेशन है वह सभी कुछ सक्सेसफुली सेव हो चुकी है। अब आपका जो फॉर्म है वह समझ लीजिए कि फाइनल सबमिट के कगार पर आ चुका है। यहाँ पर आपको डिक्लेरेशन डिटेल को फिल करना है, जिसमें कि आपको सिर्फ इस वाले बॉक्स पर टिक लगाना होता है।
और इसके बाद यहाँ पर आपको सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और जैसे ही सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हो आपका जो एप्लीकेशन है वह यहाँ पर सक्सेसफुली सबमिटेड हो जाएगा। और साथ ही आप लोगों को यहाँ पर एक एप्लीकेशन नंबर भी देखने को मिल जाएगा। आप चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं या फिर आप इस एप्लीकेशन नंबर को कहीं पर नोट करके भी रख सकते हैं। और इसके बाद आपको यहाँ पर डन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप लोगों के सामने एक पीडीएफ फॉर्मेट में पूरा जो फॉर्म है वह जनरेट हो जाता है। आपने अभी तक जितनी भी डिटेल को फिल किया है सभी डिटेल आप लोगों को इसी वाले पीडीएफ में देखने को मिल जाती है। इस पीडीएफ को अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो डाउनलोड का भी ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, यहाँ पर दो स्टेप कंप्लीट हो चुके हैं और अभी तीसरा जो स्टेप है वह कंप्लीट नहीं हुआ है। जैसे ही ये तीसरा स्टेप आपका कंप्लीट हो जाता है, इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर एक सर्टिफिकेट भी डाउनलोड करने का ऑप्शन आ जाता है। आप लोग pm vishwakarma yojana का जो सर्टिफिकेट है उसे यहीं से डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर अब आप लोगों को इस पीडीएफ को डाउनलोड करके दिखा देता हूँ, जिसके लिए आपको डाउनलोड वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपने अभी तक जितनी भी इंफॉर्मेशन फिल की होगी सभी इंफॉर्मेशन आप लोगों को इस पीडीएफ फॉर्मेट में देखने को मिल जाएगी। और आप लोग चाहें तो इसका एक प्रिंट आउट भी निकाल करके रख सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कि यहाँ पर आप लोगों ने फॉर्म को तो फिल कर दिया, अब आपका जो लोन अमाउंट है वह आप लोगों को कितने दिनों में मिलने वाला है, कितने दिन में आपका ये जो अमाउंट है वह आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर किया जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को ऑनलाइन अप्लाई करने के बाद में कुछ दिनों तक वेट करना होता है और इसके बाद दोस्तों आप लोगों को pm vishwakarma yojana के अंतर्गत कर्मचारियों द्वारा कॉल किया जाएगा और इसके बाद दोस्तों आप लोगों को इसकी जो ट्रेनिंग है उसे कंप्लीट करना होगा। ट्रेनिंग को कंप्लीट करने के बाद में आपको सर्टिफिकेट वगैरह भी दे दिया जाएगा और इसके बाद ही दोस्तों जो लोन का अमाउंट है वह आप लोगों के बैंक अकाउंट में ट्रांसफर किया जाएगा। बिना ट्रेनिंग कंप्लीट किए आप लोग लोन नहीं ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ उन्हीं लोगों को लोन दिया जाता है जो कि अपने किसी भी कारोबार को स्टार्ट करना चाहते हैं या फिर कोई भी कारोबार चल रहा है उस कारोबार को और भी बढ़ावा देना चाहते हैं। तो यहाँ पर आप चाहें तो पाँच दिन या फिर पंद्रह दिन की ट्रेनिंग को कंप्लीट कर लेंगे। सर्टिफिकेट वगैरह भी आप लोगों को यहीं से डाउनलोड कर लेना है। और इसके बाद दोस्तों जैसे ही आपका जो लोन है वह गवर्नमेंट की तरफ से वेरीफाई होता है, आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाता है। सो इस तरह से आप लोग pm vishwakarma yojana के अंतर्गत ऑनलाइन ही लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सो फिलहाल दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही और मिलते हैं दोस्तों फिर से किसी एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ।